हेलो बच्चों नमस्कार श्वागत हैं आपके अपने यूटूब चैनल एग्रोटेक स्टडी में और मैं हूँ अर्विंद यादव कैसे हैं आप लोग उम्मीद करता हूँ सभी छातर बहुत अच्छे होंगे आज बच्चों मैं आपको लेग रहा हूँ इस वीडियो में MPPAT की पूरी जानकारी 2024 का जो एक्जाम होने वाला है या होगा आगे तो उसकी पूरी जानकारी मैं लेकर आपके सामने हाजर हूँ सबसे पहला जो कोशन रहता है बच्चों का वो कोशन यह है कसर एक्जाम कब भरे जाएंगे ठीक ना तो कोशन तो मैंने सभी लिख ली है जो कोशन आपके जो डाउट रहते हैं जो अभी दिमाग में आपके चल रहे हैं बस आपको सुनना है देखने के लिए तो कुछ ही नहीं है वीडियो टाइप में ऑडियो टाइप में ही है पूरा बस इसको आप लोग सुन लीजिए बहुत अच्छे सुन लीजिए एक बार जिससे आपके जो भी डाउट है जो भी मन में आपका चल रहा है MPPAT को लेकर और अब MPPAT एगरी कल्चर में डिगरी करने का सबसे सांदार परिक्षा है बचो मद्द परदेश के जो भी चातर है MPPAT की परिक्षा जो देना चाहते है या अधरेस्टेट के भी देना चाहते हैं किसी भी राजिसे हों आप दे सकते हैं तो बचो देना है चाहिए एगरी कि यह हैं कि उपना चेना जाना चाहते हैं बिल्कुल जाएं बस एक बात याद रखेए कि जाकर के पढ़ना है ठीक है ना क्यूंकि समय आपके पास तीन साड़े तीन महीने आपको मिलेंगे एक्जाम के लिए ठीक है ना कब भरे जाएंगे फॉम तो बिटा फॉम अभी तो नहीं आया है आपके फॉम मैं बता देता हूँ मई लास्ट और जून फॉस्ट लगभग यह आईडिया है इस समय आपके एक्जाम फॉम भरे जाएंगे जून तक आपके एक्जाम फॉम भरे हो जाएंगे अगर जून में आपके एक्जाम भर फॉम भरे हो जाते हैं तो मैं आपको क्लियर कर देता हूँ कि इसकी जो परिक्षा होगी वो अगस्त में होगी इसकी परिक्षा कब होगी आपकी अगस्त में ठीक ना तो दो चीज़े मैंने आपकी क्लियर कर दी एक तो फोर्म कब भर जाएंगे दूसरी परिक्षा कब होगी तो फोर्म का याद रखें जून महाय तक अभी आपके पास काफी समय है आप लोग अच्छे से अपनी तयारी कर सकते हैं और अगस्त में आपकी परिक्षा होगी तो समय आपके पास भरमार है क्योंकि अगस्त आपका आटवा महीना है और अभी चल कौन सरा है तीसरा तो लगबाग आपको चार महीने अभी से बिलकुल पूरे मिल रहे ह ठीक है तो जो चात्र अच्छे से तयारी कर लेंगे उनीका सेलेक्षन होता है आप लोग भी जानते होगे ठीक है ना कि जो महनत करेगा वही आगे जाएगा इस बात को तो मुझे कहने की बार-बार जरूरत ही नहीं है एक्जाम कब होगा दोनों चीज़े मैंने क्लियर कर जाए फॉर्म का और एक्जाम का तीस तरा सुन लिजे एक्जाम स्लेवस क्या ओका तो एक्जाम स्लेवस एधी आप लोगर देखना चाहते हैं क्या-क्या चीज्च अब नेडिक दे रखी है आपके हमारा जू एप्लिकेशन है एप्लिकेशन में फ्री अप कोस्ट मैंने वहाँ पर डाल रखा है फ्री मेटेरियल स्टडी में आप लोग जाना वहाँ पर पूरा सलेवस डला हुआ लेने के जरुद नहीं है आपके पास पुराना भी सेफ हो तो कोई दिखकत नहीं है अब उसी से भी तयारी कर सकते हो और यादे अपना डिस्क्रप्शन में जाएं और एप्लिकेशन डाउनलोड कर रहें बहाँ पर आपको पूरा सेफ समुरा है एक-एक सब्द मिल जाएगा पूरा मैंने डेटेल में डाल दखा है फिरी हो आप इस्टडी मटेलियल में देख लिए पहां पर लिखा होगा फ्री स्टडी मटेलियल वहां पर आप लोग उसको देख लें आपको पूरा मिल जाएगा ठीक है ना MPPAT सिलेबस्ट क्लियर जिसको हम लोग किर्शी विग्यानियम गलित की मूलतत्व कहते हैं वह सारे लोग इसको PCMB के नाम से भी जानते हैं तो element of science कहते हैं तो exam pattern रहता है बच्चो 200 नम्मर का आपके paper होता है जिसमें आपका 50 नम्मर का पसुपालन 50 नम्मर का फसल उत्पादन और 100 नम्मर का आपक और बार्वी एगरी कल्चर दोनों की पूरा सलेवस रहता है दोनों आपके जो गयारवी का 50 परशन और 50 परशन बार्मी का वो सरचातर गयारवी को ढंक से नहीं पढ़ते हैं तो उनका कही नहीं नुकसान होता है यहां पर फिर उनको जो है कोचिंग करनी पढ़ती है तो वो थी समस्याओं का सामना भी करना बढ़ता है परटेंशन लेने की बात नहीं हम है ना आपके साथ आपको दिक्कत नहीं आएगी स्लेक्शन पिरक्रिया क्या है स्लेक्शन पिरक्रिया क्या है यह रहती है कि अगर 200 नंबर में से 200 नंबर का जो पेपर होगा उन में से आप के नम्मर यदी, category wise हैं वैसे general, OVC, SC, ST अब किस category में आते हैं, उसके according में बता पाऊँगा, आपकी last year का में system बताऊँ, तो last year का जो system रहा 2023 का MPPAT का selection की बात करूँ, तो बचो OVC वाले का आपका 105, 106 नम्मर तक selection हो गया है, जनल वाले का 112, 120 के बीच में selection हो गया है, ठीक न और जो आपका SC, ST का तो 95, 95, 95, 85, 85 नम्मर तक भी selection हो है, गल्स का तो, ठीक है ना, तो गल्स के लिए तो SC, ST के लिए तो बहुत अच्छी चीज़ है, उनको तो selection बिलकुल आसानी से होई जाता है, 200 नम्मर में से 85 नम्मर लाना कोई बड़ी बात नहीं है, थोड़ी बहुत SC, ST के लिए तो बहुत बड़ा फायता है, जन्नल OBC वाले थोड़ा सा ध्यान ने, उनको थोड़ा सा एक्स्ट्रा मेहनत करनी पड़ती है, क्योंकि उनको जो है, आरक्षर नहीं होता है, ठीक है ना, चलो कोई बात नहीं है, बड़ खोज आएगा, अधी अप लोग पढ़ तो आपके पास 3-4 मेहने मिलते हैं, बहुत सारी कोचिंग वाले MPPAT की तयारी कराएंगे, अलग-अलग सहर में, इंदौर में, ग्वालेर में, जबलपुर में, शीहोर में, मंसोर में, बहुत सारी कोचिंग से चलते हैं, बहुत सारी कोचिंग से जाएंगे, जो भी है, कम स से कम 10-12,000 रुपए आपकी फीस रहेगी तीन से चार मेने की और आपकी भीड इतनी रहेगी कि आप तो देखके यह कहोगे कि आप क्या कुछ समझ में आए नहीं आए तो यहां पर मैं एक चीज आप से कहना चाहूँगा यदि आपकी कहीं बाहर जाने की छमता नहीं है तो आ इंसन ले लें मेरा ऐसा मानना है कि सेल्फ स्टडी का जो मज़व होता ना वो किसी चीज में नहीं होता जो बच्चा महनती हो जो बच्चा बाहर नहीं जा सकता हो उसकी हेल्प करने के लिए हमने यह मोवाइल नंबर दे रखा है MPPAT के आपको नोट्स की आवश्यक्ता है तो नोट्स एवलेवल हम कराएंगे यह हमारी जब्मेदारी है हम आपको पूरे नोट्स MPPAT के उपलब्द करा देंगे लेकिन अब यहां पर एक प्रॉब्लम आती है बच्चे के लिए वो यह रहती है कि सर उसकी आप कुछ फीस लोगे क्या तो जी हां मैं आपको बता दे किसी भी बच्चे को सोरी मांग लेता हूं मापी मांगता हूं उन से जो बच्चे कहते हैं कि फिर यह मिल जाए जहां पर आप 20-20.000 रुपे में सिलेक्शन कोचिंग करना जाते हो सिलेक्शन लेने के लिए वहां पर भी तब भी सिलेक्शन है नहीं होता मैं आपको जो भी पिर भी पूछेंगे बच्चे सर कितनी फीस है, फिर भी मैं आपको बताएता हूँ, 900 रुपे फीस है, बस इससे ज़्यादा फीस नहीं है, ठीक है ना, 900 रुपे अपकी फीस रहेगी, MPPAT Notes, कोई भी छात्रे दी लेना चाहता है, तो बिल्कुल ले दे, लेकिन वही छात्रे मैं बार-बार कहूंगा जो पढ़ सके, देखो बेटा, माब आपके पैसे ऐसे खराब नहीं करने है, ऐसे आपको भरबाद नहीं करने है, कि ले लिए, वो फिर पढ़ने ही रहे है, टेम पास, वो पैसे हमारे बिल्कुल नहीं पचेंगे, हमारे कोई काम नहीं आए नहीं एदि आप पढ़ सको, महंती स्टुडेंट हो, तू ही हमारे नोट्स ले, ठीक है ना, जो महनत करेगा, उसका स्लेक्शन से और हो जाएगा, क्योंकि तीन से चार मही ने बहुत होते हैं पढ़ने के लिए, ठीक है, रेगुलोर ढंग से तीन से चार गंटे परड़े तो आप लोग पढ़े, ऐसा ना हो कि ले करके पढ़े नहीं, ठीक है ना, पेशा आपका नहीं जाएगा, आप जहां भी कोचिंग पढ़ रहे हैं, जहां भी आप रहे हैं, जिस भी किताब से आप पढ़ने के कोशिस कर रहे हैं, तो किताब के बारे मैं नहीं बताता हूँ किताब से सलेक्शन नहीं हुए है कि जो भी किताब आती है जैसे अर्यंत वगेरा वो सारी किताब च्छापते हैं मैं कहता हूं कि किसी भी कोचिंग के तू नोट्स ले ले और उनसे स्टड़ी कर अगर कर सकता है तो ठीकना देखो समस्या कहा आती है समस्या फसल उत पादानो पसुपालन में तो बच्चे को बिलकुल नहीं आने वाली है नोट्स से मैं सेल्फ स्टड़ी के बात कर रहा हूं और अकली दिक्कत आती है उसको फिजिक्स कर वे स्ट्रीम और मैस में थोड़ी बहुत समस्या आती है अगर वो उन चीजे को बार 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 का बच्चे मतलब जान लगते हैं तो जान लगाना सीखिए अपने काम पर मरबटना सीखिए दुनिया चरणों में आपके दीब जलाएगी चरणों में अपनी सफलता की कहानी लिखना सीखिए बस में इतने कहना चाहरा हूं इसलिए आप लोग लग जाए तरीका कुछ नहीं है त्यारी के तरीका चर्फ यहीं है यही आपको त्यारी है अप सेल्फ कर सकते हैं और आपके एक्छा घिर मन जारों जाना है तो भार भी आ सकते हैं ठीक है और कोई सवाल कुछ भी हो आप लोग कमेंड बॉक्स में लिख कर पूछ सकते हैं मुबाइल नम्मर भी हमने दे रखे हैं अगर मेरी पूरी बात समलिए तो अच्छी बात है फिर भी कोई डाउट है तो आप पूछ सकते हो क्लियर चलिए ठीक